नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल the kumar tech. जैसा कि आप सभी जानते ही हैं, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में जितने भी फ्लेवर्स हैं, चाहे वो उबंटू हो, Linux mint हो या अन्य कोई फ्लेवर हो, आप उन्हीं सभी फ्लेवर्स में जैसे चाहे वैसे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो में मैं आपको डेस्कटॉप पर एक रियल टाइम क्लॉक साथ में डेट एंड टाइम का गैजेट इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, जिससे कि आप अपने डेस्कटॉप को थोड़ा सा यूनिक बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप मेनू पर क्लिक करके टर्मिनल ओपन कर लीजिए। आप चाहें तो सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं या आप चाहें तो अल्ट कंट्रोल टी प्रेस करके भी टर्मिनल को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सुपर यूजर से लॉगिन करना है, जिससे कि आप रूट डायरेक्टरी पर आ जाएंगे, रूट यूजर। यहाँ पर आपको कमांड रन करना है apt स्पेस अपडेट और इंटर प्रेस कीजिए। हम यहाँ पर सिस्टम का जो रिपोजिटरी है उसको अपडेट कर रहे हैं। ठीक है, ये थोड़ा सा समय लेगा। कमांड की सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाने के बाद आपको यहाँ पर एक और कमांड रन करना है, जिसे मैं अभी कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ। कमांड है sudo space apt space install space chrome dash gnome dash shell space gnome dash shell dash extension dash prefs. Command आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से कॉपी करके भी पेस्ट कर सकते हैं। इंटर करने के बाद यहाँ पे बाय कंफर्मेशन के लिए बाय प्रेस करके एंटर कीजिए। ये पैकेज भी हमारा सक्सेसफुली यहाँ पर आप देख पाएंगे इंस्टॉल हो गया है। देखिए, अब आपको मेनू पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्रोम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ये आपका नॉर्मल जो ब्राउज़र होता है वही है। ठीक है, ये ओपन हो गया है। यहाँ से आपको ये एक्सटेंशन का सिंबल दिख रहा होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको ये जीनोम सेल एक्सटेंशन इंटीग्रेशन आपको दिखाई देगा। अगर ये आपके सिस्टम पर इंस्टॉल नहीं है तो आपको इसके लिए सबसे पहले तो ब्राउजर पर करके सेटिंग में आ जाइए। सेटिंग में आपको लेफ्ट साइड में दिखाई देगा एक्सटेंशंस, यहाँ पे क्लिक कीजिए के लिए टैब ओपन हो जाएगा। जो भी एक्सटेंशन आपके इंस्टॉल है यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको तीन जो बिंदु दिख रहे हैं यहाँ पे क्लिक कीजिए और नीचे क्रोम वेब स्टोर पर क्लिक कर दीजिए। क्रोम वेब स्टोर ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना है सेल एक्सटेंशन।
सर्च करेंगे, पहला जो सर्च रिजल्ट आएगा वो होगा जीनोम सेल इंटीग्रेशन। आपको इसको अपने सिस्टम पर ऐड कर लेना है। मेरे सिस्टम पर ये ऑलरेडी ऐड है, इसलिए ये एडेड दिखा रहा है। मैं अभी टैब को बंद कर देता हूँ यहाँ से और हम जीनोम सेल इंटीग्रेशन जो हमने ऐड किया था उस पर आ जाते हैं। यहाँ पर आपको जो सर्च बार दिख रहा है, यहाँ पर आपको एक एक्सटेंशन का नाम सर्च करना है, वो है Showtime हॉरिजॉन्टल Desktop. यहाँ पे इस पर क्लिक कीजिए, इसका पेज ओपन हो जाने दीजिए। पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे ऑफ दिख रहा है, आप इस स्विच पर क्लिक करके इसको ऑन कर दीजिए। जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके पास एक पॉपअप अपेयर होगा। उस पॉपअप में आपको इंस्टॉल करने के लिए कहा जाएगा, इंस्टॉल पर क्लिक कर दीजिए। ये एक्सटेंशन आपके क्रोम ब्राउज़र पर इंस्टॉल होता है, इसलिए हम क्रोम ब्राउज़र का यूज़ कर रहे थे। अब मिनिमाइज़ करके देख लेते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे मिनिमाइज़ किया है, तो जो क्लॉक हम इंस्टॉल करना चाह रहे थे वो आप देखिए Transparent Clock यहाँ पर इंस्टॉल हो गई है, जिसमें हम अपना डेट, टाइम, सेकंड सभी कुछ देख सकते हैं। साथ में यह हमें ईयर और कैलेंडर भी दिखा रहा है कि आज कौन सा दिन है और कौन सा मंथ है। आप इसको अपनी ज़रूरत के अनुसार ड्रैग एंड ड्रॉप करके किसी भी लोकेशन पर रख सकते हैं। इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करने के लिए आपको विंडो में, कीबोर्ड में जो विंडोज़ की होता है उसको प्रेस करना है और माउस का राइट क्लिक करके आप इसे मूव कर सकते हैं। इसकी और भी सेटिंग्स के लिए आपको मेनू बार पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको एसेसरीज के अंदर एक्सटेंशन करके ये एप्लीकेशन दिखेगा, इसको ओपन कर लेना है। ये एक्सटेंशन पैकेज है, इसमें जित-, जितने भी एक्सटेंशन आपने एक्स्ट्रा मैनुअली इंस्टॉल किए हैं वो सभी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जैसे कि arch menu, dash panel and show time horizontal desktop. हम यहाँ पे क्लिक करेंगे सेटिंग आइकॉन पे, ये देखिए इसका सेटिंग ओपन हो गया है। आप यहाँ से इसका जो फॉर्मेट है अभी 24 घंटे का है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। मैं इसे अगर ऑन करूँगा तो ये स्विच कर जाएगा 12 घंटे पे, तो ए एम पी एम आपको दिखाएगा। आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। ये देखिए चेंज हो रहा है, मैं इसे ऑन कर देता हूँ। साथ में आप यहाँ से डेट डिस्प्ले फॉर्मेट भी चेंज कर सकते हैं कि आपको किस तरह का फॉर्मेट रखना है। आप डेट फॉन्ट साइज भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। ये देखिए कितने सारे यहाँ पे फॉन्ट्स हैं, आप कलर चेंज कर सकते हैं। उसी तरह से आप क्लॉक डिस्प्ले फॉर्मेट, उनका साइज और उनका कलर भी चेंज कर सकते हैं। आप ट्रांसपेरेंसी भी बढ़ा सकते हैं, जैसे अभी बाय डिफॉल्ट 25 सेलेक्ट है। ये सभी सेटिंग का यूज़ करके आप इसे और भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस तरह के बहुत सारे इंटरेस्टिंग ट्रिक्स के लिए चैनल पर बने रहिए। धन्यवाद।